हेलो बच्चों, अब यहाँ पे हम बात करेंगे romantic imagination and national feeling की। अब यानी कि Romantic imagination जो है वो कैसे national feeling को बढ़ाता है या नेशनलिज्म में इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। तो यहाँ हम बात देखते हैं तो कल्चर मूवमेंट जो है वो culture movement which sought to develop a particular form of nationalist sentiment. Nationalist sentiment को डेवलप करने के लिए जो कल्चरल मूवमेंट था, कल्चरल मूवमेंट से आप समझ सकते हो जैसे फोक सॉन्ग हो गए, फोकलोर्स हो गए, रीजनल सॉन्ग्स हो गए, कल्चर हो गया, डायलेक्ट्स हो गए, तो ये सब चीज़ें इसमें आ गई। ये लोग जो थे ये लोग क्रिटिसाइज़ करते थे रीज़न को, साइंस को, रीजंस को, साइंस को, साइंस और रीजंस को क्रिटिसाइज़ करते थे। और इनका जो इम्पोर्टेंट फोकस था वो किस पे था, इमोशंस पे, इंस्टीट्यूशन पे और मिस्टीरियस फीलिंग पे। मतलब लोगों को जोड़ने के लिए जो Romantic imagination है उसमें लोगों को जोड़ने के लिए क्या किया जाता था कि लोगों के विचारों को, लोगों के कल्चर को, लोगों की फीलिंग्स को, लोगों की बातों को, इन सबको इकट्ठा किया जाता था। इसके बाद इसमें आता है German philosopher John Gottfried Herder. इन्होंने जो इन्होंने डिस्कवर किया था कल्चर अमंग कॉमन पीपल, मतलब बहुत सारे लोगों के बीच में जो कॉमन कल्चर है उसको डिस्कवर किया था थ्रू फ्लो उनके फोक सॉन्ग से, फोक पोइट्री से और फोक डांसेस से। मतलब जैसे कुछ लोग हैं, कुछ एक ग्रुप जो है वो कहीं रहता है, उनके कल्चर को कॉमन इन्होंने कॉमन करने के लिए जो मतलब कॉमन लोगों को इकट्ठा करने के लिए, यूनाइट करने के लिए इन्होंने उनके कल्चर, उनके सॉन्ग, उनके पोइट्री, उनके डांस, इन सबको उन्होंने जो ये जर्मन फिलोसफर थे इन लोगों ने इकट्ठा किया था। तो ये सब चीज़ें जो है, ये सब चीज़ें लोगों के अंदर नेशनलिज्म की फीलिंग को बढ़ाती थी। I hope बच्चों समझ में आएगा। Bye bye.